नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका it's neha Educator channel में। राजस्थान जीके की जो रिवीजन सीरीज चल रही है, आई होप आपको इससे काफ़ी कुछ बेनिफिट मिल रहा होगा और इसके जो पीडीएफ है आप Telegram चैनल से डाउनलोड कर पा रहे होंगे। और इसमें जो आज का पेपर आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं वो आपका लैब असिस्टेंट का 2016 का पेपर है। ये आपको काफ़ी बार देखने को मिला हुआ है और ये मैं ज़रूर कह सकती हूँ इस पेपर में आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर पाओगे। तो आप अपना जो स्कोर है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करेंगे। तो काफ़ी अच्छे प्रश्न इसमें पूछे गए हैं और आई थिंक आपको अच्छे से याद भी होंगे। और तो इससे पहले के जितने भी वीडियोस आ चुके हैं वो आपको प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएंगे, तो आप वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, पुस्तक वीर विनोद किसके द्वारा लिखी गई है। ये प्रश्न आप देख सकते हैं कि अब जितने भी प्रश्न हम क-, अ, प्रश्न पत्र या क्वेश्चन पेपर्स हम करते जाएंगे उनमें काफ़ी बार ये रिपीट होगा। तो ये है आपके श्यामल दास, तो इसमें हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप-, सॉरी, थर्ड ऑप्शन जो है श्यामल दास, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेसोलिथिक निम्नलिखित में से कहाँ के शासकों द्वारा रावल एवं महारावल की उपाधियां जो है ग्रहण की गई थी। ये क्वेश्चन भी आपके दो तीन बार आ चुका है, तो ये आपके डूंगरपुर के शासकों द्वारा जो है ग्रहण की गई थी। सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कोटा राज्य का संस्थापक निम्न में से कौन था? तो कोटा राज्य का संस्थापक कौन था? तो ये थे राव माधो सिंह। निम्नलिखित में से किस युगल सम्राट ने सवाई जयसिंह को राजराजेश्वर की उपाधि से विभूषित किया? तो मोहम्मद शाह ने किया था। निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जो है सही मेल नहीं है, ये आपको बताना है। तो राजा मान सिंह, तो ये हाड़ा वंश से ना होकर के ये कछवाहा वंश से संबंधित है राजा मान सिंह, तो इसमें ये मेल नहीं है। बाकी आपके जो दिए गए हैं वो सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर, अ, कुछ युद्धों की सूची जो है दी गई है। मध्यकालीन राजस्थान में लड़े गए जो युद्ध हैं आपके, अ, तो इसमें आपको काल क्रमानुसार इनको बताना है किस तरीके से आपके लड़े गए थे ये। तो जो इनमें आपका सीक्वेंस है वो बिल्कुल सही है। पहले आपका तराइन का युद्ध है, तो मैं इनकी डेट जो है यहाँ पर मेंशन कर देती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तराइन का प्रथम युद्ध जो है ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, पृथ्वीराज चौहान तृतीय और गोरी के बीच में। और फिर उसके बाद द्वितीय युद्ध आपका ग्यारह सौ बानवे में हुआ था। खानवा का युद्ध यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पंद्रह सौ सत्ताईस में हुआ था, राणा सांगा और बाबर के मध्य। सुमेल का युद्ध आप देख सकते हैं कि, अ, जो, अ, ये हुआ था आपका जेतारण पाली हम कह सकते हैं, गिरी सुमेल, अ, का जो युद्ध यहाँ पर था। तो ये आपके जो राव मालदेव है उनकी तरफ से जो लड़े थे, अ, जेता और कुंपा, और किसके खिलाफ लड़े थे, शेरशाह सूरी के खिलाफ। और भटवाड़ा का युद्ध जो है आपके महाराजा माधो सिंह और कोटा के जो महाराव शत्रुसाल सिंह के बीच में ये हुआ था। तो इस तरह से इनका जो ये सीक्वेंस यहाँ पर बता दिया है, तो ये इसका जो राइट आंसर हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, इसमें ये पूरा सीक्वेंस दिया गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो निम्नलिखित स्थानों में आगे उनसे संबंधित किले दुर्गों का नाम जो है कौन सा युग्म सही है वो आपको बताना है इनमें से। तो इसमें शेरगढ़ में आपका कौन सा हो जाएगा? कोशवर्धन एकदम सही है, बाकी आपके मिले जुले नहीं है, तो ये आपका मिला हुआ है। अगर हम बात करें जो है जैसलमेर में आपका कौन सा होना चाहिए था, तो जैसलमेर में आपका सोनारगढ़ यहाँ पर होना चाहिए था। बीकानेर के लिए अगर हम बात करें तो बीकानेर के जूनागढ़ मिला होना चाहिए था, अगर वैसे अगर हम बात करें, हालांकि ये मिलान वाला नहीं है। और जोधपुर में मेहरानगढ़, जबकि इसका जो युग्म सही है वो कौन सा हो जाएगा? शेरगढ़ और कोशवर्धन। संत पाबूजी के शिष्य मुख्यतः हैं, तो वो है आपके रेबारी, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है। राणा कुंभा को निम्नांकित वाद्य यंत्रों में किस में जो है दक्षता हासिल थी? ये दो से तीन बार प्रश्न आ चुका है, तो ये वीणा में जो है हासिल थी। कोटा चित्रकारी शैली की विषय वस्तु मुख्यतः है, तो ये है आपकी शिकार के दृश्य की जो है ये विषय वस्तु रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको मिलान जो है करके बताना है, तो यहाँ पर ये दिए गए हैं। तो यहाँ पर सूची जो दिए गए हैं, शेख हमीदुद्दीन मीठे महाबली आ, जो है वो कहाँ पर स्थित है, तो इनमें आपको देख करके बताना है। तो ये है गागरोन में, तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आपको सबसे पहले कौन से में दिखाई दे रहा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और दूसरी आपकी जो मौलाना जियाउद्दीन की दरगाह है वो कहाँ पर है, वो आपकी जयपुर में है। शेख निजामुद्दीन की दरगाह जो है कहाँ पर हो जाएगी, फतेहपुर में ही। शेख बाबा इसहाक की दरगाह जो है वो कहाँ पर हो जाएगी, आपके जो खाटू है वहाँ पर ही हो जाएगी। तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जो है जल दुर्ग का उत्तम उदाहरण है? तो गागरोन जो है आपका झालावाड़ में ये जल दुर्ग का एक उत्तम उदाहरण है। एक शासक एवं संत पीपा किस स्थान से संबंधित है? तो ये गागरोन से ही संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका डिलीट हो चुका है। सीताबाड़ी का प्रसिद्ध मेला किस जिले में लगता है? तो ये बारह जिले में लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका डिलीट हो चुका है। चैम्बर ऑफ प्रिंसेस का प्रथम चांसलर कौन था? तो गंगा सिंह थे। मेवाड़ एवं अंग्रेजों के मध्य संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे, तो ये हुई 1818 में थी। तो यहाँ पर डेट का आई थिंक इशू रहा था, इसलिए ये डिलीट हो चुका क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1818 13 जनवरी यहाँ पर जो दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरतपुर एवं अलवर ने ब्रिटिश इंडी ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधियाँ जो है कब की? तो ये सितंबर नवंबर 1803 में जो है ये की थी। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपुताना एजेंसी की स्थापना डैश और कहाँ पर जो है हुई थी ये बताना है। तो ये हुई थी 1832 में अजमेर में हुई थी। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन भी आपका डिलीट हो चुका है। इसमें जो आपका आना चाहिए था 1938, सॉरी मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना जो है 1938 में हुई थी, लेकिन यहाँ पर जो है ये जो ऑप्शन दिए गए हैं वो सही नहीं है और माणिक्यलाल वर्मा द्वारा जो है की गई थी। तो इसमें इस तरह से आना चाहिए था और यहाँ पर माणिक्यलाल वर्मा का नाम जो है होना चाहिए था। तो ये क्वेश्चन आपका हालांकि डिलीटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना को महात्मा गांधी ने डायर के कृत्य से दुगनी विभत्स घटना जो है बताया है? तो वो है आपकी नीमूचना घटना मई 1925 की। प्रसिद्ध एक ही आंदोलन का नेतृत्व किया गया था, तो ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है हर एक एग्जाम में। तो आपकी मोतीलाल तेजावत ने जो है नेतृत्व किया था। नव भारत की, तो ये आपका क्वेश्चन जो है डिलीटेड क्वेश्चन है। क्षेत्रफल में राजस्थान का जैसलमेर जिला जोधपुर में जोधपुर सॉरी धौलपुर जिले से है जो है कितना बड़ा है? तो धौलपुर जिले से जो है ये गुण आ, कितना बड़ा है? बारह पॉइंट छः छः गुणा ये बड़ा है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरावली की निम्नांकित जो ये पर्वत चोटियां हैं उनके अवरोही क्रम में, तो बड़े से छोटे क्रम में बताना है। इस तरह से प्रश्न काफ़ी पूछे जाते हैं तो उनका आप ज़रूर ध्यान रखें। तो जरगा, अचलगढ़, कुंभलगढ़ और फिर रघुनाथगढ़। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है, फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट है ये अक्षांशीय विस्तार, देशांतरीय विस्तार यहाँ पर दिए गए हैं, तो इसमें कौन सा होगा? इसमें तो ये हो जाएगा तेईस डिग्री तीन मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तर और उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्व। तो ये हो जाएगा इसका सेकंड ऑप्शन जो है राइट आंसर है, दूसरा ऑप्शन। संरचनात्मक दृष्टि से राजस्थान के भौतिक स्वरूप भारत के निम्नलिखित में से किन उच्चावच प्रदेशों का जो हिस्सा है? तो यह है उत्तरी बृहत मैदान और प्रायद्वीपीय पठार का ये हिस्सा है। निम्नलिखित में से कौन सा पठार अरावली पर्वत से संबंधित जो है नहीं है? तो ये आपका बघेलखंड का पठार जो है संबंधित नहीं है। वह नदी जो राजस्थान में दक्षिण से प्रवेश करने के उपरांत पश्चिम की ओर बहती हुई पुनः दक्षिण की ओर मुड़ जाती है, तो ये माही नदी है।
तो इसमें आपको जो कौन कौन सी परियोजनाएँ ये दी गई है, इसमें सही सुमेलित है वो बतानी है। तो यहाँ पर आप देखें तो ब्यास परियोजना दो सही है, साथ में इसमें पंजाब भी जो है आ, है तीन ये राज्यों की ये परियोजना है ब्यास परियोजना। तो ये आपकी ये एकदम सही है, फोर्थ ऑप्शन। अब बाकी बची हुई जो आपकी है चंबल परियोजना है वो कहाँ कहाँ की है वो भी आप ध्यान रखिए। तो राजस्थान यूपी ना होकर के इसमें एमपी होना चाहिए था। राजस्थान और, और जो आपकी नर्मदा परियोजना है इसमें कौन कौन से होना चाहिए था? तो उसमें जैसे हम बात करें उत्तर प्रदेश इसमें शामिल नहीं है, जैसे गुजरात जो आपका एमपी है, महाराष्ट्र, इस तरीके से जो ये राज्यों की है। और इसमें माही बजाज जो है आपकी मध्य प्रदेश की ना होकर के राजस्थान और गुजरात की है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजराल की पहाड़ियों से निकलने वाली खारी नदी निम्नलिखित में से किस अपवाह तंत्र का जो है भाग है? तो ये बंगाल की खाड़ी का भाग है। कोपेन द्वारा प्रस्तुत जलवायु प्रदेशों में से राजस्थान में कौन से जो है सुमेलित नहीं है? तो जो सी डब्ल्यू जी है उसमें आपको उत्तरी भाग नहीं आता है। जैसे मैं बात करूँ सी जो आपका जयपुर है वो किस तरह की जलवायु में आएगा, तो सी डब्ल्यू जी में आएगा। और कोपेन के ऊपर एक अलग से सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगा, तो आप एकदम विजुअलाइज करके मैप को आप समझ पाएंगे। तो ये इसका सेकंड ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें हो जाएगा आपका श्री गंगानगर, श्री गंगानगर हनुमानगढ़ में जो है भूरी बलुई मिट्टी जो दी गई है जो कि गलत है। एक आपको पूछा जाता है लवणीय मिट्टी, तो लवणीय मिट्टी कहाँ कहाँ पाई जाती है ये भी आप ध्यान रखें। गंगानगर, बीकानेर, बाड़मेर, जालोर में जो आपकी लवणीय प्रकार की मिट्टियाँ जो है पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान में न्यून वर्षा के जो कारण है, इसमें आपको इस तरह के प्रश्न जो है बार बार पूछे भी जाते हैं, आते रहते हैं, लेकिन इसमें जैसे आप देखें तो सभी जो ऑप्शन है वो किस तरह से क्लोज दिए गए हैं, तो ये क्वेश्चन भी आपका डिलीटेड क्वेश्चन है। इंदिरा गांधी नहर के पूर्ण होने पर राजस्थान के कितने क्षेत्र में इसके द्वारा जो सिंचाई का लाभ प्राप्त हो सकेगा? तो अभी इसका जो राइट आंसर है वो 19.65 जो है लाख हेक्टेयर्स में दिया गया है। पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी अम्लीय और क्षारीय तत्वों से संश्लिष्ट कैसे हो जाती है? तो वो है आपकी मिट्टी की निचली सतह से ऊपर की ओर जो कोशिकाएं हैं वो जल रिसाव के कारण। तो इसमें हो जाएगा आपका सेकंड ऑप्शन, इसमें राइट आंसर है। क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में राजस्थान में वन प्रकार की जो है कौन सी क्रमावली सही है? तो शुष्क पर्णपाती, मिश्रित पर्णपाती और फिर इस तरह से आपका जो है उष्णकटिबंधीय कांटेदार और उपोष्ण कटिबंधीय सदाहरित वन।
राजस्थान में किन वन्यजीव पारिस्थितिक स्थलों पर वर्तमान में जैव विविधता एवं जीन पूल संरक्षण का कार्य प्रगति पर है? तो नाहरगढ़, सज्जनगढ़, सरिस्का और माउंट आबू। राजस्थान के वे जिले जिनमें खस नामक की जो सुगंधित घास जो है प्रचुरता से उगती है, तो इसकी आप ट्रिक भी ध्यान रख सकते हैं। भर सवाई खस की टोकरी, तो इसमें भर सवाई तो भर भरतपुर भर से, सवाई से सवाई माधोपुर, और खस यानी खस की जो है खस, और टोकरी से टोंक, टोंक भी इसमें आ जाएगा, तो इसमें जाएगा थर्ड ऑप्शन। राजस्थान में फ्लोरोसिस की समस्या से पीड़ित कुबर पट्टी, तो ये भी आपका प्रश्न पूछा गया था, ये RPSC librarian ग्रेड सेकंड में भी, तो नागौर अजमेर। राजस्थान में मरुस्थलीकरण का मूल कारण है तो वर्षा की न्यूनता। नेक्स्ट यहाँ पर आपको सूची दी गई है, सूची दूसरी दी गई है, पशु नस्लें हैं, अब इसमें मिलान करके आपको बताना है। तो इसमें अगर आप देखें तो सभी ये मिली हुई दिखाई दे रही है। उत्तर पश्चिम राजस्थान में राठी, दक्षिणी पश्चिम राजस्थान में कांकरेज, पश्चिम राजस्थान में थारपारकर, दक्षिणी पूर्वी मध्य मध्यवर्ती जो राजस्थान है वहाँ पर कौन सी हो जाएगी गिर। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका जो मिला हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट है राजस्थान से गुजरने वाले निम्नलिखित जो राष्ट्रीय मार्ग में कौन सा जो भूभाग में सबसे लंबा है, तो ये भी इन प्रश्नों में से तीसरी बार रिपीट हुआ क्वेश्चन है। तो आपका एन एच पंद्रह जो है सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है राजस्थान के अंदर, जो आपके बड़े जिलों से ही होकर गुजरता है। तो क्या आपका पश्चिमी जो जिले आप देख सकते हैं बीकानेर, सॉरी गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, इनसे होकर ये गुजरता है। राजस्थान में अमेरिकन कपास का उत्पादन किन जिलों में होता है? तो ये बांसवाड़ा, हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर में जो है होता है। वे खनिज जिनमें राजस्थान का देश में एकाधिपत्य है तो वह है जास्पर, तांबड़ा, पन्ना, वोलेस्टोनाइट। तो वोलेस्टोनाइट इसमें हो जाएगा। तो ये आपके हैं, ये तीसरा ऑप्शन जो है इसमें राइट आंसर है, ये क्वेश्चन आप जरूर ध्यान रखें। नेक्स्ट है राजस्थान की प्रथम सिंचाई परियोजना जिसमें जल संरक्षण हेतु हमारा सिंचाई पद्धति को अपनाया गया है, तो नर्मदा नहर परियोजना। राजस्थान में प्रति 100 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल सड़कों की लंबाई कितनी है? तो ये आपका क्वेश्चन डिलीटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है तो इसमें आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा प्रश्न आया है और दूसरी बारी ये इसी पेपर से रिपीट हो चुका है। अगर आपने देखा पहले तो इसमें अभी पहले प्रश्न आया था कि जो आपके 100% उत्पादन कौन-कौन से होता है, तो यहाँ पर आपके जो फोर्थ ऑप्शन में दिया गया है, यहाँ पर जास्पर का जो उत्पादन है 90% ही बताया गया है, जो कि अभी हमने देखा है कि 100% जो उत्पादन है वो राजस्थान से ही होता है। तो यहाँ पर जो है ये कथन असत्य हो जाएगा, जो, जो जास्पर का उत्पादन है वो 100% राजस्थान से होता है। तो इसमें इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो है आपका फोर्थ ऑप्शन, जो कि कथन असत्य है, 90% ही बताया गया है। बाकी यहाँ पर राजस्थान भारत का 100% वोलेस्टोनाइट उत्पन्न करता है। दूसरा आपका राजस्थान भारत का 96% जो है फ्लोराइड उत्पन्न करता है, ये भी सही है। और यहाँ से आप डेटा भी ले सकते हैं, ये आपका जो है फाइनल आंसर होगा। आगे अगर इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है तो आप इसकी हेल्प ले सकते हैं। राजस्थान भारत का 75% जो है रॉक फॉस्फेट का उत्पादन करता है। रॉक फॉस्फेट के लिए झालर कोटड़ा जो है आपका प्रसिद्ध है उदयपुर का। तो इस पेपर के कुछ क्वेश्चंस थे, तो उसमें आप 50 नहीं कहेंगे, काफ़ी कुछ क्वेश्चन डिलीट हो चुके हैं, तो उनमें आपका जो भी स्कोर है वो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में शेयर करें। आपकी जो आंसर की के साथ ये पीडीएफ है Telegram पर मिल जाएगी और ये जो सीरीज है इसको आप ज़रूर फॉलो करते हुए रहेगा। और इससे पहले जो पैरेलल पहले जो सीरीज हो चुकी है उसको भी आप उससे रिवाइज़ कर सकते हैं। बाकी आप लाइब्रेरी साइंस के जो सीरीज है वो आपकी, अ, चलती रहेगी, आपको जल्दी ही वीडियोस देखने को मिलेंगे। So thank you for watching. आज के इस वीडियो में इतना ही। कोई भी आप सजेस्ट करना चाहते हो तो आप दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में।